solan में आयोजित एक प्रशिक्षण में हिमाचल के पूर्व मुख्यमंत्री व विपक्ष के नेता Prem kumar dhumal ने पत्रकारों से बातचीत में कांग्रेस सरकार पर जमकर हल्ला बोला। उन्होंने कहा कि प्रदेश की कांग्रेस सरकार ने औद्योगिक पैकेज को लाने के लिए पूरा जोर लगाया, लेकिन जब प्रदेश सरकार इस पैकेज को लाने में नाकाम रही तो उन्होंने उद्योगपतियों को अपने पांव पर खड़े होने की बात कह डाली, जो सरासर गलत है।
लेकिन ऐसा लगता है कि जब चुनाव आते हैं तब तो लोगों को धोखा दे देते हैं, बाद में कांग्रेस हाईकमांड के आगे या केंद्र सरकार के आगे अपना पक्ष रखने में असफल रहते हैं और परिणाम स्वरूप अब औद्योगिक पैकेज मिला नहीं, उसमें बढ़ोतरी हुई नहीं और अब मुख्यमंत्री भी लोगों को सलाह देते फिर रहे हैं कि औद्योगिक पैकेज भूल जाओ और अपने पैरों पर खड़ा होना सीखो।
आपको बता दें कि solan में आने वाले चुनाव को लेकर भाजपा को मजबूत करने के लिए एक दिवसीय अभ्यास शिविर आयोजित किया गया, जिसमें solan मंडल के कार्यकर्ताओं ने भाग लिया और लोकसभा चुनाव के लिए कार्यकर्ताओं को एकजुटता के पाठ पढ़ाए। solan से चिन्मय कौशल, punjab kesari tv के लिए।